डियर ICSE 2023 के बोर्ड स्टूडेंट, अभी तक मैथ में तो रिवोल्यूशनरी 100% जो question part of the chapter बताए आ गए, तो Geography में भी मैं आपको बता रहा हूं गारंटेड इससे ज्यादा रहने की उम्मीद नहीं है। और सीरीज ऑफ वीडियोज 2 से 3-4 बनाऊंगा, मैं आपके ज्यादा समय नहीं लूंगा और ज्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं करूंगा। पॉइंट, टॉपिक और इंपॉर्टेंट डिटेल दूंगा। और इस संबंध में आपको बता दूं कि जिस तरह से मैथमेटिक्स में हुआ वही बात Geography में होगी। 2 our is not enough, यानी कि आपको दोबारा Geography का पेपर नहीं देने को मिलेगा। 2 आवर के लिए प्रैक्टिस करने होंगे। यूट्यूब पर प्रैक्टिस कराए जाने वाले वीडियोज की तुलना में self study is a must. और इसके साथ जो भी आपके मैप वर्क करने हैं या फिर टोपोग्राफी है या फिर अन्य क्वेश्चन है, याद रखने हैं कि Geography थोड़ा सा लेंदी पेपर होता है। स्टूडेंट इससे पहले कि समझ पाए उनके पेपर के टाइमिंग खत्म होते हैं। या मेरा 4 से 5 साल का न्यूनतम अनुभव रहा ICSE 10th के स्टूडेंट के साथ, और जो मैंने सुपरवाइज किया, इन्विजिलेशन किया और उसके बाद बोर्ड एग्जामिनेशन की कॉपी चेकिंग के दौरान एग्जामिनर के रूप में बहुत सारे दोस्तों से बातचीत किए, उसमें ही पता चलता है। तो स्टूडेंट को 3 पार्ट में बटे इस क्वेश्चन में सबसे पहली बात है कि 30 मार्क्स का क्वेश्चन जिसमें सर्वे ऑफ इंडिया से रहता है, इसके लिए आपको रेफरेंस ग्रिड सिस्टम पता लगाने होंगे। सेटलमेंट और आयुर्वेदिक कॉलेज हो गया या बंसाकाठा और सिरोही के अंतर्गत और सुकली नदी हो गई, तो इन बातों को ध्यान में रखना है। फिर मैन मेड फिगर आपके 2 पॉइंट में दे दिए जाएंगे, मैन मेड फिगर जो दे दिए जाएंगे और उसके आधार पर आपको ग्रिड सिस्टम के आधार पर बताएंगे, 4 ग्रिड सिस्टम होंगे। इसके अलावे ड्रेनेज पैटर्न भी बताने के लिए आ जाएगा, ह्यूमन हैबिटेशन बताने के लिए आएगा। जो पॉइंट मैं बता रहा हूं ध्यान रखने हैं। जो ज्योग्राफिकल स्ट्रक्चर्स हैं इनके बारे में आएगा, खास करके कि कहां पर माउंटेन है या फिर जो फॉरेस्ट रेंज है और रिवर के बीच का साइड है या ह्यूमन सेटलमेंट है, इनको याद रखेंगे। फिर आपको कैलकुलेट करने के लिए आ सकता है ग्रिड सिस्टम 6924 इस, और आपको अच्छी तरह से प्रैक्टिस कर ले कि इस बार 6742 या फिर 6329 या 6632 इस तरह से इस बार 6 वाले सिस्टम पर ग्रिड सिस्टम निकालने के लिए रहेगा। आपको शॉर्टेस्ट डिस्टेंस 2 पॉइंट होगा, जैसे कि सुकोई टू पनेल, ये 2 प्लेस है, आप देखेंगे वहां पर, तो इसके निकाल लेने हैं। फिर एडवांटेज ऑफ रिप्रेजेंटेशन फ्रैक्शन के आधार पर सेटलमेंट स्केल पर देखेंगे तो क्या आपको पता करना है, मैं बात टोपोग्राफी की कर रहा हूं। और उसके बाद थर्ड ग्रिड सिस्टम और फोर्थ ग्रिड सिस्टम पॉइंट थ्री टू सेवन पर बताने होंगे और स्क्वायर ग्रिड दे दिया जाएगा। तो ये पॉइंट आपको ध्यान में रखने हैं टोपोग्राफी में। दूसरे क्वेश्चन है कि मैप ऑफ इंडिया, इंडिया के मैप से इस बार जो बताया जा रहा है पोर्ट, इंपॉर्टेंट पोर्ट्स है, जैसे वाइजग है, विशाखापत्तनम है, या फिर कोची पोर्ट है, इनको अच्छी तरह से देख लेंगे। जवाहरलाल नेहरू के नाम पर एक पोर्ट है, नाथुला पास है, या फिर रोहांग पास है, इसको देख लेंगे। रोहांग दर्रा भी हिंदी में कहते हैं, उसको देख लेंगे। इस बार अंडमान एंड सी, इसके बाद लक्षद्वीप आइलैंड को अच्छी तरह से फैब्रिकेट करने के बाद Malabar coast and Coromandel coast देख लेंगे। कोरोमंडल इंपॉर्टेंट है। तुंगभद्रा रिवर, ताप्ती, महानदी, गोदावरी, इसको देख लेंगे। ये आपके लोकेशन और लेबलिंग के लिए आएंगे। Tropic of Cancer and Capricorn, इनको आप एक बार गो थ्रू कर लीजिए, समय है, और इसको कर लेते हैं। तो इसके बाद आपके पास जम्मू कश्मीर के पर्टिकुलर कैपिटल और वहां पर कौन से खनिज निकलते हैं पता कीजिए बुक से, मैं उसका भी आंसर बता दूंगा। जहां से सबसे ज्यादा कोयला निकलता है रानीगंज है, झरिया है, तो इन सबको भी पॉइंट आउट कर लेंगे। माउंटेन रेंज में आपके अरावली भी आ सकते हैं, माउंटेन रेंज में आपके वेस्टर्न घाट भी आ सकते हैं, और वो अन्नामलाई करके उसकी जो चोटी है, पीक है, वो उसको भी देख सकते हैं। इंडिया में डेंस पॉपुलेशन कहाँ पर है, स्पार्स पॉपुलेशन कहाँ पर है, इनको देख ले और लेबल कर ले, ये आएंगे। नॉर्थ ईस्ट में चले जाएं, दैट्स ऑल, आपको ट्रिक बता दिया है। मैं ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन यहाँ पर एक्सक्लूड कर रहा हूं, लेकिन बता दे रहा हूं एग्रीकल्चर में राइस है, वीट है, शुगर केन है, मेज है, ये चार को आप देख लेंगे। इनमें से ज्योग्राफिकल कंडीशंस आने के चांसेस हंड्रेड परसेंट गारंटीड है। इरोजन में जो रिवर इरोजन है, गुली इरोजन है, माउंटेन इरोजन है, फिर आइस इरोजन है, इसको देख लेंगे। काल बैसाखी है, नॉर्वेस्टर है, चिनूक है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस है, ये पॉइंट्स आपको अच्छी तरह से ध्यान देने। ध्यान दीजिए, मैं इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बता रहा हूं, टॉपिक टू द टॉपिक की यहां से क्वेश्चन आने की उम्मीद है। इंपॉर्टेंट चैप्टर नहीं कि ये क्वेश्चन के रूप में तब्दील कर दिए। इससे पहले कि मैंने जितने भी वीडियो बनाए विथ प्रूफ कहा ना, तो मैं आपको दावे के साथ कहता हूं कि ये पॉइंट पढ़ के जाइए। ICSE Class 10 2023 Geography के पेपर में आने के हंड्रेड परसेंट चांसेस है। अब इसके पीछे का कारण क्या है? क्योंकि सीआईएससी बहुत सारे एग्जामिनरों के पैनल के द्वारा वर्क करती है और क्वेश्चन बनाती है, तो वहां पर मुझे बेनिफिट है, बहुत सारे एग्जामिनरों को जानता हूं। सेकेंड पॉइंट कि वो किस तरह से क्वेश्चन को हर साल रिपीट नहीं करते हैं और कौन पैटर्न को फॉलो करता है, तो ISC उसी पैटर्न को फॉलो करती है और इसके आधार पर आपको देखने हैं। फिर फार्मिंग के काइंड्स हो गए ना, इंटेंस फार्मिंग है, सबसिस्टेंस फार्मिंग है, या फिर मिक्स्ड फार्मिंग है, कॉमर्शियल फार्मिंग है, देख लेंगे। इंडस्ट्रीज में कॉटन इंडस्ट्रीज है, बेसिक इंडस्ट्रीज है, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज है, कोऑपरेटिव इंडस्ट्रीज है, ये सब अच्छी तरह से समझ लेने हैं। Calculation the annual range of temperature, कोई एक डेटा दे दिया जाएगा उसके आधार पर रहेगा। मॉनसून सीजन है तो मॉनसून सीजन के आधार पर रेनफॉल के बारे में पूछा जाएगा। मैंगो शावर कब कहते हैं, किसको कहते हैं, विंटर विंटर रेन कब होता है, कहाँ होता है, किस बारे में होता है, आपको पूरे डिटेल के साथ एक्सप्लेन करने को आ सकता है। मैं अभी तक सकता ही बताता हूँ, कैन बी इंग्लिश में एक मॉडल ऑक्सिलरीज है, कैन बी कि आपको ज्योग्राफिकल रीजन बताने हैं कि मुंबई ज्यादा हॉटर है या दिल्ली ज्यादा हॉटर है, या फिर आप देख लीजिए कि सबसे ज्यादा ठंड कहाँ लेह लद्दाख में पड़ती है, जम्मू कश्मीर में लाहौल है, लाहौल स्पीति में। तो ये आपको कंसिडर करने हैं। फिर रेनफॉल के आधार पर आप इंडिया का जो रिलीफ फीचर बनता है या फिर वहां सबसे ज्यादा रेनफॉल होता है उसके आधार पर वहां पर किस तरह के एग्रीकल्चर और एनिमल हस्बेंड्री पाए जाते हैं। एग्रीकल्चर मतलब किस तरह का वहां पर कृषि वर्क होता है, ये आप अच्छी तरह से पढ़ लीजिए। यहाँ पर अभी मैं इस वीडियो में बता देता हूँ। फिर deciduous forest, tropical evergreen forest के आप features plus point minus point तो देख लेंगे। माइनस पॉइंट जनरली होते नहीं है, गलती हो गई आप तो देख लेंगे। फिर प्लांट्स है तो आपको प्लांट्स के आधार पर देख लेने हैं कि किस तरह से मैंग्रोव प्लांट्स हो गए, डेजर्ट में जो प्लांट्स होते हैं उनके बारे में देख लेंगे। मेरे बात को अच्छी तरह से समझे, जो वीडियो में बता रहा हूं उसको रोक के समझिए। बायोडिग्रेडेबल सिचुएशन है उसमें क्या बेनिफिट है, इसमें इन्वायरमेंट को लेकर, इन्वायरमेंट को बचाने को लेकर क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। बायोगैस है, बायोडिग्रेडेबल सिस्टम्स है और किस तरह से कचरा का डिकम्पोज करना है, इन सब चीज पर आपके क्वेश्चन रहने की उम्मीद है। फिर शुगर केन इंडस्ट्रीज का प्रॉब्लम आ सकता है, राइस कैन इंडस्ट्री, राइस के जो प्रॉब्लम हो रहे हैं या फिर वीट फार्मर क्या चैलेंज को झेल रहे हैं, इस पर क्वेश्चन रहने की इस बार उम्मीद बहुत ज्यादा है। एंसिलियरी इंडस्ट्रीज और प्लास्टिक इंडस्ट्रीज के साथ साथ पब्लिक इंडस्ट्रीज जो भी है, PPP public participation private participation के आधार पर जो इंडस्ट्रीज का प्राइजिंग हुआ है, इस पर आप अच्छी तरह से देख लेंगे। गोल्डन क्वाड्रिलेटरल रोड को लेकर है ना, पूरे देश में गोल्डन क्वाड्रिलेटरल बनाने की बात की गई, इसकी इकोनॉमिक बेनिफिट है। फिर ट्रेड कॉरिडोर है, इसके क्या बेनिफिट्स हैं, एडवांटेज है। फिर एयरवेज, रोडवेज, वाटरवेज, तीन वेज के एडवांटेज देखने हैं और किस तरह से इंडिया में डेवलप किया है इसको देख लेंगे।
फिर वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर है, वेस्ट डिस्पोजल का जो सिस्टम है ये है, हम लोग प्लास्टिक से कैसे अवॉइड कर सकते हैं, हम लोग कचड़े को डिकम्पोज करेंगे तो किस तरह से होता है, रेडियो एक्टिव जो सिस्टम हमारे यहाँ है या फिर मेडिकल वेस्ट है, इनको किस तरह से रिड्यूस किए जाने हैं। तो इस विषय पर आपको अच्छी तरह से पढ़ लेने हैं। पॉइंट्स को मैं एक बार फिर से कुछ छूट गए होंगे तो बता दे रहा हूँ। सैनिटरी लैंडफिल है या फिर आपके पास डिसएडवांटेज या एडवांटेज दोनों ले लीजिए, यहाँ पर पढ़ लेने हैं। फिर यहाँ पर दो एयरवेज और वाटरवेज को लेकर किस तरह से इंपॉर्टेंट आपके बेनिफिट्स हैं, वह डिमेरिट तो आप बता ही देंगे कि काफी महंगे होते हैं वाटरवेज, टाइम कंज्यूमिंग से, लेकिन ये बेनिफिट्स आप इसके देख लेंगे। फिर सब बेस्ट ट्रांसपोर्ट सिस्टम्स किस तरह से होंगे, बताया जा रहा है कि इस बार क्वेश्चन 100% इंडस्ट्री से, एग्रीकल्चर से, वेस्ट मैनेजमेंट के बाद आयरन एंड स्टील इंडस्ट्रीज है तो उससे रहेंगे, वेज है, वाटर वेज, रोड वेज, इनसे क्वेश्चन रहने के साथ साथ डिफरेंट काइंड्स ऑफ इंडस्ट्रीज और उनके कारण जैसे कॉटन इंडस्ट्रीज है, जूट इंडस्ट्रीज है, ये कौन कौन से प्रॉब्लम झेल रहे हैं और इनको किस तरह से सपोर्ट मॉडर्नाइजेशन की जरूरत है या आगे बढ़ाने की जरूरत है। इस विषय पर बहुत अच्छी तरह से देखने के बाद इंडियन फार्मिंग के साथ चैलेंज और इनके अपलिफ्टमेंट के प्रयास क्या क्या होने हैं, डिफरेंट काइंड्स ऑफ इंडस्ट्रीज का रिलेशन फार्मिंग के साथ क्या है, इसको लेकर है। आयरन है, ये भारत में कहाँ पाए जाते हैं, इसके क्या यूजेस है, इसको भी देख लेंगे। याद रखने पॉपुलेशन इंटेंसिव, जो पॉपुलेशन के कारण प्रॉब्लम हो रहे हैं और जिस तरह से बहुत सारे इरिगेशन के लिए कैनाल वगैरह है पहले बनाए गए थे, अब उसको खत्म किया जा रहा है, तो इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज लिखने हैं। वाटर को किस तरह से रिस्टोर करना है, वाटर को डिप्लीट होने से बचाना है, इन विषय पर भी आपको ध्यान जाना चाहिए और इस पर तैयारी कर लेनी है। Conservation of ancient method of water conservation है या traditional method of water conservation है, इसको देख लेंगे। और इम्पोर्टेंट प्लांटेशन के साथ साथ कुछ तरह खास तरह के प्लांट्स हैं जैसे कि जाइलोफाइट्स है और या फिर आपके मैंग्रोव प्लांट्स है, फिर डेजर्ट में प्लांट्स पाए जाते हैं, खेजड़ी वगैरह है, उनके बारे में देख लेने हैं। फिर एक रिवर बेड और एक रिवर का डिस्क्रिप्शन आ सकता है। यहाँ पर तीन इंपॉर्टेंट रिवर का मैं नाम बता रहा हूँ, गंगा, फिर उसके बाद ब्रह्मपुत्रा और सिंधु, तो इन तीन को आप देख लेंगे। फिर सॉइल कंजर्वेशन है, पॉइंट्स को देख लेंगे। सॉइल कंजर्वेशन के एडवांटेज और डिसएडवांटेज के बाद इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, क्योंकि आप लोग इसी में सबसे ज्यादा कंजूसी करते हो और मैं इतनी उत्साह के साथ जोश से आपको बताता रहा। ये इतने सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और फैक्ट्स में काफी रिसर्च के बाद बहुत सारे एग्जामिनरों के पास जाता हूं, उनसे कलेक्ट करता हूं, उनके डेटाबेस होते हैं, उनके जो इन्फॉर्मेशन होते हैं और उनके इन्फॉर्मेशन को मैं आप तक लाता हूं। तो आप इस वीडियो को लाइक कर रहे, दोस्तों के बीच में शेयर करने और चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, ताकि मैं और अच्छे 100% एक्यूरेट बातें वैसे भी शेयर करूंगा। आप करें या न करें, लेकिन मैं रिक्वेस्ट तो कर ही सकता हूं, कर सकता हूं ना।